हेलो फ्रेंड्स, आपका Study IQ Academy स्वागत है। आज आपके लिए मैं जनरल साइंस की क्लास लेकर के आ गया हूं। दोस्तों सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर इलेवन नंबर की क्लास है और डेली ये क्लास कितने बजे होती है? सात बजे डेली क्लास होती है सुबह सुबह। तो डेली आ जाया करो दोस्तों, जल्दी से आ जाइए, सही विद्यार्थी जुड़ जाइए फटाफट से। और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी बता दिए कि जल्दी से यहाँ पर लाइव टेस्ट शुरू हो चुका है, तो जिन विद्यार्थियों को लाइव टेस्ट देना है वो जल्दी से आ जाए। तो चलिए पहला क्वेश्चन है आज के लाइव टेस्ट का, रक्त परिसंचरण के बारे में किसने सर्वप्रथम जानकारी दी? तो रक्त परिसंचरण के बारे में सर्वप्रथम किन्होंने जानकारी दी? तो जल्दी से एक राइट आंसर बताएंगे इसका। तो इसका राइट आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा विलियम हार्वे। किसने? विलियम हार्वे। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार। रक्त परिसंचरण के बारे में सर्वप्रथम विलियम हार्वे ने जानकारी दी थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार के अनुपात में तारों में कितनी हाइड्रोजन है? बार के अनुपात में तारों में कितनी हाइड्रोजन है? तो आपके एक सौ छब्बीसवें प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा बार के अनुपात में तारों में कितनी हाइड्रोजन है, तो वो है सेवेंटी प्रतिशत। कितनी प्रतिशत? सेवेंटी प्रतिशत, यानी कि सत्तर प्रतिशत। ठीक है, क्या है? हाइड्रोजन। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो तारा जितना चमकता चमकीला होता है उसका जीवन काल। जल्दी बताइए, जो तारा जितना चमकीला होता है उसका जीवन काल। तो इस बारे में आप क्या बताएंगे इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर का उतना ही कम होता है, यानी कि जो जितना चमकता है उसका जीवन काल उतना ही कम होता है। तो ये आपको याद रखना है, सही इसका टू ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में ब्रह्मांड में तीव्र चमकदार तारों का जीवन काल लगभग कितने वर्ष का होता है? तो ब्रह्मांड में तीव्र चमकदार तारों का जीवन काल लगभग कितने वर्ष का होता है? तो इसका राइट आंसर जाएगा सभी का ऑप्शन थ्री, यानी कि टेन की पावर सिक्स वर्ष का लगभग होता है उनका। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारों के सतत स्पेक्ट्रम से क्या ज्ञात होता है? तो तारों के सतत स्पेक्ट्रम से क्या ज्ञात होता है? तो तारों के सतत स्पेक्ट्रम से क्या ज्ञात होता है? तो इसका राइट आंसर सभी बताएंगे अभी। तो इसका राइट आंसर है उपरोक्त दोनों, यानी कि तारों का ताप और तारों का रंग। तारों के सतत स्पेक्ट्रम से तारों का ताप और तारों का रंग पता चलता है, ज्ञात होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो एक जो प्रकाश वर्ष होता है वह कितने मीटर के बराबर होता है?
तो इसका राइट आंसर जाएगा सभी का, बिल्कुल बहुत ही अच्छा। यहाँ पर जाएगा ऑप्शन फोर, यानी कि nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन, बिल्कुल राइट आंसर आएगा। दोनों में कोई अंतर नहीं है, ये भी हो सकता है दोस्तों, टेंशन ना लो। बहुत सारे विद्यार्थी सोच रहे हैं कि दोनों में क्या अंतर है सर, ठीक है, तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों सही है, ठीक है, ऑप्शन टू और ऑप्शन फोर। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुच्छल तारों में केंद्रीय कोर अर्थात नाभिक की किसके बना होता है? जल्दी बताइए, पुच्छल तारों में केंद्रीय कोर अर्थात नाभिक किससे बना होता है? तो किससे बना होता है? तो आपके इस प्रश्न का राइट आंसर जाएगा सभी का, बर्फीले पदार्थों का। किसका बना होता है? बर्फीले पदार्थों का, बिल्कुल राइट आंसर। पुच्छल तारा में केंद्रीय कोर अर्थात नाभिक किसका बना होता है? तो बर्फीले पदार्थों का बना होता है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेली पुच्छल तारा अंतिम बार किस वर्ष में दिखाई दिया था? हेली पुच्छल तारा अंतिम बार किस वर्ष में दिखाई दिया था? तो इसका राइट आंसर सभी बताएंगे। तो इसका राइट आंसर रहेगा सभी का, बिल्कुल बहुत ही अच्छा। 1986 में दिखाई दिया था हेली पुच्छल नामक तारा, जो कि अब आगे दिखाई देगा, ठीक है। तो आपको पता है इतने वर्ष हो गए, अभी तक दिखाई नहीं दिया दोबारा से, ठीक है। तो ये आपका अंतिम बार दिखाई दिया था 1986 में। अगला क्वेश्चन है, हेली पुच्छल तारा कितने वर्ष के अंतराल के बाद दिखाई देता है? तो हेली पुच्छल तारा है जो कितने वर्ष के बाद दिखाई देता है दोबारा से, तो इसका तो आपको याद होगा क्योंकि आपको इसका बिल्कुल बहुत ही अच्छा 76 ईयर्स के बाद कब दिखाई देता है? पहले दिखाई दिया था 1986 में, अब अब दिखाई देगा 76 ईयर बाद, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पुच्छल तारे सौर मंडल में किसका चक्कर लगाते हैं? तो पुच्छल तारा सौर मंडल में किसका चक्कर लगाते हैं? तो सौर मंडल में ये तारा चक्कर लगाता है, किसका लगाता है? तो ये हो जाएगा सूर्य का। किसके चक्कर लगाते हैं पुच्छल तारे? सूर्य के चक्कर लगाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पुच्छल तारों की पूंछ का फैलाव किस दिशा में रहता है? पुच्छल तारों की पूंछ का फैलाव किस दिशा में रहता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका एक सौ पैंतीस प्रश्न का राइट आंसर आएगा वन, यानी कि सूर्य के विपरीत। क्या हो जाएगा? सूर्य के विपरीत, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ग्रहिकाएं मुख्यतः किसका चक्कर लगाती है? ग्रहिकाएं मुख्यतः किसका चक्कर लगाती है? तो इसका राइट आंसर आप सभी फटाफट से देंगे। इसका राइट आंसर आएगा मंगल और बृहस्पति का। ग्रहिकाएं मुख्यतः किसका चक्कर लगाती है? मंगल और बृहस्पति का।
अगला क्वेश्चन है सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छा शानदार क्वेश्चन है। सन 1801 ईस्वी में किस विशाल ग्रहिका की सर्वप्रथम खोज हुई? तो 1801 ईस्वी में किस विशाल ग्रहिका की सर्वप्रथम खोज हुई? तो आपके एक सौ सैंतीसवें प्रश्न का राइट आंसर जाएगा सभी का सेरस। किसका? सेरस। आपको याद रखना है सेरस, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उल्काएं किसकी परिक्रमा करती है? तो उल्काएं किसका परिक्रमा करती है? जो उल्काएं होती है वो किसकी परिक्रमा करती है? तो वो करती है परिक्रमा सूर्य की। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है। आशा करता हूँ यहाँ पे आपको क्लास अच्छी लग रही होगी। क्लास अच्छी लग रही हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो और डेली इस क्लास में आना है आपको। बेल आइकन यदि आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आता तब भी आना है। तो चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस कारण उल्का वायुमंडल में प्रवेश करते ही जल जाती है? किस कारण उल्का वायुमंडल में प्रवेश करते ही जल जाती है? तो इसका राइट आंसर जाएगा वायुमंडलीय घर्षण। किसके कारण? किस कारण उल्का वायुमंडल प्रवेश करते ही जल जाती है? तो वायुमंडलीय घर्षण के कारण। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का जीवन काल कितने वर्षों का है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसका आपको पता भी होगा, तो जल्दी से बताएंगे। सूर्य का जीवन काल टेन की पावर टेन ईयर का है। कितना? टेन की पावर टेन ईयर का है। तो ये आपको याद रखना है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण कब होता है ये आपको बताना है और चंद्र ग्रहण भी आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहले बताइए सूर्य ग्रहण कब होता है? तो इसका राइट आंसर अमावस्या के दिन। सूर्य ग्रहण कब होता है? अमावस्या के दिन, बिल्कुल। और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा एकदम। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बीमारी में ओ आर एस घोल काम में आता है? किस बीमारी में ओ आर एस का जो घोल आपने देखा होगा छोटे बच्चों के लिए पिलाते हैं या आपने भी कभी पिया होगा, तो आप इसका राइट आंसर देंगे। तो इसका हो जाएगा दस्त के रूप में। कब लेते हैं? दस्त लग जाता है किसी के तो ओ आर एस का घोल दिया जाता है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुवांशिक रोग है? निम्न में से कौन सा अनुवांशिक रोग है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी कमेंट करेंगे। तो इसका राइट आंसर आएगा सभी का बहुत ही अच्छा, हीमोफीलिया। किसमें आनुवांशिक रोग कौन सा है? हीमोफीलिया, यानी कि यह जन्मजात रोग होता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, काला आजार नामक रोग पर का परजीवी कौन सा है? काला आजार नामक रोग का परजीवी कौन सा है? तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लेशमीनिया। क्या हो जाएगा? काला आजार नामक रोग का परजीवी है लेशमीनिया। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबियासिस नामक रोग में शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो अमीबियासिस नामक रोग में शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो वो होता है दोस्तों आपका बड़ी आंत। कौन सा भाग होता है? बड़ी आंत। आपका राइट आंसर है ऑप्शन थ्री। अगला क्वेश्चन है, शाकाहारी भोजन में कौन सा संगठित प्रोटीन का स्रोत है? शाकाहारी भोजन में कौन सा संगठित प्रोटीन का स्रोत है? तो आपके एक सौ छियालीस प्रश्न का राइट आंसर होगा दालें। क्या हो जाएगा? दालें आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यूरिया का निर्माण किस भाग से होता है? यूरिया का निर्माण किस भाग से होता है? तो 147 क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा प्रोटीन। यूरिया का निर्माण किस भाग से होता है? प्रोटीन भाग से होता है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन ई का रासायनिक विटामिन ई का रासायनिक नाम है? तो आप बताइए विटामिन ई का रासायनिक नाम। आपको एक सौ अड़तालीस प्रश्न का राइट आंसर बताना है। तो इसका हो जाएगा टोकोफेरोल। क्या हो जाएगा? टोकोफेरोल। तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपको याद रखने की ट्रिक भी है विटामिन को, वो मैंने वीडियो में बना रखी है, वो देख लेना। ये ऐसा होता है रथ पर एक टोपी, ठीक है, रथ पर एक टोपी। तो आपको इसे याद रखना होता है। रथ मतलब रेटिनॉल, थ मतलब थायमिन, तो एक मतलब एक्स अरबी, तो ये से आपको याद रखना है, ठीक है। कोनी का का मतलब टोको मतलब टोपीफेरोल, पीको मतलब, ये सारे आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ऐसे याद रखोगे तो आपको याद हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा खनिज पदार्थ शरीर में सबसे अधिक मात्रा में होता है? कौन सा खनिज सबसे अधिक मात्रा में होता है हमारे शरीर में? फटाफट से राइट आंसर देंगे। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन भी चलेंगे फिर। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम, क्योंकि आपकी हड्डियों में सब में क्या होता है? कैल्शियम होता है। तो ये आपको याद रखना है। शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा होता है तत्व? तो वो होता है खनिज। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रिया से अनिर्थिन चक्र संबंधित है? निम्न से किस क्रिया से अनिर्थिन चक्र संबंधित है? तो 150 प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सभी का ऑप्शन ऑन, यानी कि उत्सर्जन। क्या हो जाएगा? उत्सर्जन। यहाँ पर वन ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे शरीर का अंतकोशिकीय दूत कहा जाता है? निम्न में से किसे शरीर का अंतकोशीय दूत कहते हैं? तो आपके एक सौ इक्यावन प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन थ्री, यानी कि हार्मोन। क्या हो जाएगा? हार्मोन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुक्रोज की अधिकता किस में होती है? तो सुक्रोज की अधिकता किस में होती है? यहाँ पर होगा सही राइट आंसर इसका गन्ना।
चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थों का, निम्न से कौन सा पादपों का संचयित भोजन पदार्थ है? तो निम्न से कौन सा पादपों का संचित भोजन पदार्थ है? जल्दी बताइएगा। एक सौ तिरपन होगा, इसका हो जाएगा मंडे। क्या हो जाएगा? मंडे। यहाँ पर राइट आंसर आएगा ऑप्शन टू, एकदम सही है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फालिक अम्ल किसका रासायनिक नाम है? फालिक अम्ल किसका रासायनिक नाम है? तो आपके एक सौ चौवन प्रश्न का राइट आंसर आएगा विटामिन बी नाइन का। किसका है फालिक अम्ल, किसका नाम है रासायनिक नाम? विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है सभी विद्यार्थियों के लिए, एक सौ पचपन क्वेश्चन नंबर है, दो केंद्रक निम्न से किस जीव में होता है? दो केंद्रक निम्न से किस जीव में होता है? तो आप इसका राइट आंसर देंगे और आप, मैं सोच रहा हूँ आपको आपको लग रहा होगा कि बहुत ही अच्छे प्रश्न है, बिल्कुल बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों, ये आने वाले एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। तो एक सौ पचपन क्वेश्चन का राइट आंसर है पैरामीशियम। क्या हो जाएगा? पैरामीशियम आपका राइट आंसर हो जाएगा एकदम। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में लार, मनुष्य में लगभग कितनी लार प्रतिदिन स्रावित होती है? तो जल्दी बताइएगा यहाँ पर इसका राइट आंसर रहेगा 1.5 लीटर क्या होती है? लार स्रावित होती है मनुष्य के रोज। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ग्रंथि को पीयूष या मास्टर ग्रंथि कहते हैं? नियंत्रित नहीं करती, आपको बताना है नियंत्रित नहीं करती। निम्न में से किस ग्रंथि को पीयूष या मास्टर ग्रंथि नियंत्रित नहीं करती? तो किसे नहीं करती? तो वह नहीं करती है दोस्तों परावटु ग्रंथि को। किस ग्रंथि को? परावटु ग्रंथि को नियंत्रित नहीं करती, जबकि अधिवृक्क इसको करती है, लिंग ग्रंथि इसको भी करती है, थाइमस इसको भी करती है। यहाँ पर राइट आंसर आएगा परावटु ग्रंथि। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः स्वस्थ व्यक्ति को औसत कितना जल पीना चाहिए? सामान्यतः स्वस्थ व्यक्ति को औसतन कितना जल पीना चाहिए, कितना वाटर पीना चाहिए? तो आपका राइट आंसर रहेगा यहाँ पर चार से पाँच लीटर। चार से पाँच लीटर आपको डेली पानी पीना चाहिए। ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, किस किसे आंत का बुखार भी कहते हैं? तो किसे आंत का बुखार कहा जाता है? तो आप इसे राइट आंसर देंगे। तो किसे कहा जाता है आंत का बुखार? तो वह कहा जाता है टाइफाइड को। ठीक है, क्या कहा जाता है? टाइफाइड को आंत का बुखार भी कहा जाता है। ये आपको याद रखना है। मैंने कल भी बताया था ऐसे क्वेश्चन आपके लिए, तो वो भी आपने याद रखा होगा। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किससे कुष्ठ रोग का इलाज हो सकता है? तो निम्न में से किससे कुष्ठ का रोग का इलाज हो सकता है? तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे एमडीटी। क्या हो जाएगा? एमडीटी एकदम राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी? यदि क्लास पसंद आए हो तो आप अपने मित्रों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे और चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि आने वाले आपके Rajasthan police, patwari, NTPC, group D, सभी bank जितने भी एग्जाम होते हैं इंडिया के अंदर, उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो धन्यवाद मित्रों।